नमस्कार आप देख रहें निक्स नाइट न्यूज में नाम है दीपक गुपता जानकारी देदे राजिस्थान की सियासी सत्ता में 12 तारिक को एक बार फिर से परदान मंत्री नरेंद्र मोधी की एंट्री होगी और इस बार फिर से कोई बड़े एलान परदान मंत्री दार लगे और शक्ती पढदर नजर आई भारते जन्ता पाटी का लेकिन इन सब के बीच खबर अचानक से सामने आती है कि सचेन पाइलेड दिल्ली की ओर रवाना होते हैं और क्यों दिल्ली की ओर रवाना हुए सचेन पाइलेड ये अपने आप में बहुत-बड़ा सवाल है क्योंकि दिल्ली की और देखा जाए जाद अतर राजनी तिक जितने भी बड़े-बड़े नेता है वो वहाँ पर है जिसे मलिक अरजुन कड़गी की बात कर ले राहूल गांदी सोनिया गांदी प्रियंका गांदी लेकिन इन सब से मुलाकात करने नहीं बलकि अपने परिवार से मुलाकात करने के लिए दिल्ली की और रुख करते नजर आए सचिन पाइलेट जी आप भी सोच रहोंगे कि आखिर परिवार से मुलाकात करना ऐसा क्या अनमुसीबत पड़ी तो जानकारी दे दे कि सचिन पाइलेट की जन भूमी दिली स्टित नोईडा बताया जाता है और वही दूसरी तृप यहाँ पर राजिस्थान उनकी कर्म भूमी बताया जाता है उनका परिवार जो है अभी भी दिली में है और दिली में अपने परिवार से मुलाकात करने के जो काम से अलग प्रैशार है थोड़ा परिवार पर प्राइब ये अपना प्राइर लोटाते है नाज़रा है, तो सचिन पाइलेट की तारीफ करनी होगी काम को भी अलग रखावा भाए, परिवार को भी अलग लग रखावा है, दोनों को साथ लेकर नहीं चल ल है, सचिन तर मंच पर भी बहुत कम नजर आए हैं और सारा पाइलेट की बात करें तो उनके पिता भी राजनेता हैं जैसे कि आप सब जानते हैं फारुक अबदुल्ला के बारे में वो कही न कहीं अपने आप में एक चर्चाओं का विश्य है लेकिन इन सब के अलग देखा जाए तो अंग्रिस पार्टी की सरकार रिपीट कराएंगे सचिन पाइलेट की लगातार मांग है उमीद करते हैं जानकारी पसंद आ ही होगी लेकिन अब बारा तारिक को एक बाद फिर से परदान मंतरी नरेंदर मोदी आ रहे हैं वहाँ पर कोई बड़ा एलान करेंगे जादा से ज मोदी की रेलियों में नजर आती अगर नहीं नजर आई तो यहाँ पर सचिन पाइलेट की जीत होती ही नजर आएगी देखते हैं क्या कुछ होता है और बीजेपी सांसत किरोड़ी लाल मीला इन सब मुहीम में जुटेवे हैं लेकिन दिल्ली की तरफ क्या सिरी मुलाकात करने गए थे या पाटी के निताओं से मुलाकात करने गए यह देखना ही बहुत दिल्चस्प रहेगा बनरे चनल के साथ ऐसी और तमाम जानकारियों के लिए बहुत-बहुत धनिवाद